जिस तरह का भ्रष्टाचार यहाँ पर भाजपा कांग्रेस ने चला रखा है, इसको हम अगर बंद करेंगे तो स्टेट का बजट पचास पचपन हजार करोड़ पहुंचेगा।
उत्तराखंड में कितनी सीटें जीतने की तैयारी अभी है?
हम लोग पूर्ण बहुमत से अपनी दो तिहाई बहुमत से अपनी सरकार बनाएंगे, निश्चित रूप से सरकार बनाएंगे। आम आदमी पार्टी जुमले में विश्वास नहीं करती, आम आदमी पार्टी काम करने में विश्वास रखती है। इस जिले से रेवेन्यू सरकार लेती है, लेकिन हमारे जिले के ऊपर, विकास के ऊपर, शिक्षा के ऊपर, स्वास्थ्य के ऊपर, ग्राम विकास के ऊपर उस रेवेन्यू को खर्च नहीं किया जाता है। असल कारण यह है कि इनका जनता की समस्याओं से, जनता की परेशानियों से किसी तरह का कोई मतलब नहीं है। बरगला के, ठग के, छल के, बेवकूफ बना के जनता का वोट लिया जा रहा है। अब आज जनता जागरूक हो रही है और जनता अपने वोट के प्रति सजग हो रही है।
कौन जीतेगा उत्तराखंड?
नमस्कार, आप देख रहे हैं news 31 uttarakhand और मैं हूं आपके साथ लता। और news 31 का खास प्रोग्राम कौन जीतेगा उत्तराखंड के खास शो में आज हमारे साथ मौजूद हैं आम आदमी पार्टी के कपकोट विधानसभा प्रत्याशी bhupesh upadhyaya. सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार
जी। पहला सवाल मेरा ये रहेगा कि आखिर bhupesh upadhyaya जो हैं वो कौन हैं?
bhupesh upadhyaya वो है जो एक साधारण शिक्षक के घर में पैदा हुआ। bhupesh upadhyaya वो है जिसने अभाव में अपनी ज़िंदगी जी। bhupesh upadhyaya वो है जिसने इसी गांव के प्राइमरी स्कूल से अपनी एजुकेशन स्टार्ट की। bhupesh upadhyaya वो है जिसने साइकिल से अखबार बांटा। bhupesh upadhyaya वो है जिसने अपने दम पर अपना काम धाम शुरू किया और इस भतौड़ा से निकलने के बाद 48 देशों में अपना काम करके, व्यापार करके वापस अपने गांव में रिवर्स पलायन करके आया है। इस गांव के लिए, इस क्षेत्र के लिए, इस विधानसभा के लिए कुछ करने के लिए bhupesh upadhyaya वो है जब कोविड के समय में भाजपा कांग्रेस के लोग, उत्तराखंड की सरकार के लोग जब अपने घरों में छुप के बैठ गए थे, तो bhupesh upadhyaya ने अपने घर परिवार को छोड़ के गांव-गांव जाके राहत सामग्री देने का काम किया। गांव-गांव जाके इस जनपद बागेश्वर के हर सरकारी विभाग को, हर अस्पताल को, हर थाने को, हर कोविड वर्कर को दवाइयाँ मुहैया कराई, हर गांव में कोविड किट मुहैया कराई, हर गांव में ऑक्सीमीटर से लेके, थर्मामीटर से लेके, सैनिटाइजर से लेके एक एक चीज़ हर गांव-गांव पहुंचाई। bhupesh upadhyaya वो है जो जनता के सरोकार की राजनीति करता है। bhupesh upadhyaya वो है जिसने अपना स्वहित कभी नहीं देखा। bhupesh upadhyaya वो है जिसने जनहित के लिए, कार्यकर्ताओं के लिए, अपने लोगों के लिए भाजपा कांग्रेस जैसी पार्टियों को लात मारी और हमेशा जनता के लिए, अपने कार्यकर्ताओं के लिए खड़ा रहा।
अच्छा, आ, कांग्रेस में आप रहे हैं, भाजपा में आप रहे हैं और बसपा से भी आप चुनाव लड़े हैं। आखिर में आज आप आम आदमी पार्टी से दावेदारी कर रहे हैं, क्या कारण है इसका?
देखिए, बड़ा अच्छा आपका सवाल है, इसका मैं उत्तर देना भी चाहता हूँ, मैं इसका बार-बार इसका उत्तर देता भी हूँ। देखिए, भारत एक लोकतांत्रिक देश है और हम लोगों की, हमारे लोकतंत्र की एक खूबसूरती है कि व्यक्ति अपनी अपनी इच्छा से, अपनी लोगों का भला करने की वजह से अपना दल परिवर्तन कर सकता है। मैंने आपको कहा कि मैं bhupesh upadhyaya हूँ, मैं किसी की सीमाओं में नहीं बच सकता। भाजपा कांग्रेस के पास जो एजेंडा है, भाजपा कांग्रेस हमारा जिला आज जो बने हुए चौबीस वर्ष इस जिला बागेश्वर को बने हुए हो गए हैं। मैं कांग्रेस में भी रहा, मैं भाजपा में भी रहा हूँ, मैं हमेशा शीर्ष पदों पर हर पार्टी में रहा हूँ। आज मैं आम आदमी पार्टी का प्रदेश का कार्यकारी अध्यक्ष हूँ। भाजपा कांग्रेस में रहने के दौरान मैंने ये पाया कि मैं आज जिस जिला बागेश्वर में हूँ, इस चीज़ से आप भी आत्मसात करते होंगे, इस जिला बागेश्वर में आज भी इस जिला चिकित्सालय में अल्ट्रासाउंड की व्यवस्था समय पर नहीं है। ये जो वो जिला बागेश्वर है जहाँ पर आज भी लगभग 40 परसेंट गाँव में आज भी संचार की सुविधा नहीं है। ये वो
जो सुविधाएँ नहीं हैं हमारे क्षेत्र में, ये वजह, इसकी वजह किसको मानते हैं आप?
इसकी वजह देखिए, जिला बागेश्वर का बड़ा सौभाग्य है कि हमारे जिला बागेश्वर से देश के हर सदन में व्यक्ति रहे हैं। विधान परिषद, विधानसभा, राज्यसभा, लोकसभा, प्रदेश सरकार में मंत्री, केंद्र सरकार में मंत्री और मुख्यमंत्री हमारे जिले से रहे हैं। ये हमारे जिले का सौभाग्य है। लेकिन हमारे जिले का दुर्भाग्य यह है कि इतने लोगों के रहने के बाद भी आज हमारे जिला चिकित्सालय में, बागेश्वर के जिला चिकित्सालय में किसी भी छोटी से छोटी बीमारी का इलाज नहीं है, सिर्फ रेफर सेंटर मात्र बन के रह गया है। हमारे विद्यालयों में, इंटर कॉलेजों में, मैं कहता हूँ यहाँ के इंटर कॉलेज, यहाँ के डिग्री कॉलेज सिर्फ प्रिंटर मात्र है। जैसे हम लोग प्रिंटर में कोई भी चीज़ फीड करते हैं, कंप्यूटर में उसका प्रिंट आउट निकाल लेते हैं, ऐसे ही हमारे यहाँ के जो छात्र हैं उनके पास high school, inter, BSc, MSc की डिग्री तो होती है, लेकिन उस शिक्षा में गुणवत्ता नहीं है। उनको शिक्षा में जो एमएससी करने के बाद, बीए करने के बाद, एमए करने के बाद जो शिक्षा का स्तर उनका होना चाहिए, टीचर ना होने के कारण उनका शिक्षा का स्तर नहीं हो पाता है। निश्चित रूप से भाजपा कांग्रेस जिन दोनों दलों ने यहाँ की जनता के भावनाओं से खिलवाड़ किया है, यहाँ की जनता को लूटा है, खसोटा है, भाजपा कांग्रेस इस जिले के आज जो यहाँ पर विकास नहीं है, स्कूल नहीं है, विद्यालय नहीं है, रोजगार नहीं है, भाजपा कांग्रेस इसके लिए दोषी है।
अच्छा, जो मूलभूत सुविधाएँ हैं कपकोट विधानसभा में, उनसे आज भी वहाँ के लोग अछूते हैं, क्या कारण रहा है? और अगर आम आदमी पार्टी यहाँ पर चुनाव जीती है तो किस तरीके से इन सारी कमियों को दूर की, किए जाने के लिए जो प्लान है वो बनाया गया है?
देखिए, कपकोट विधानसभा इस उत्तराखंड का वो विधानसभा क्षेत्र है जो इस प्रदेश का जो रेवेन्यू जो सोर्स है, इस प्रदेश के रेवेन्यू सोर्स का सबसे बड़ा हिस्सा जिला बागेश्वर देता है। ऊधम सिंह नगर, हरिद्वार जो बड़े जिले हैं, उन जिलों से अच्छा रेवेन्यू हमारा जिला बागेश्वर खनन के रूप में, वन संपदा के रूप में प्रदेश सरकार को देता है। और लेकिन इस जिले से रेवेन्यू सरकार लेती है, लेकिन हमारे जिले के ऊपर, विकास के ऊपर, शिक्षा के ऊपर, स्वास्थ्य के ऊपर, ग्राम विकास के ऊपर उस रेवेन्यू को खर्च नहीं किया जाता है। इसीलिए आज हमारे गांव-गांव पिछड़े हुए हैं और इसका मुख्य कारण ये यहाँ के जो आज तक लीडरशिप रही है, जो यहाँ के नेता रहे हैं, उनका कभी ध्यान नहीं रहा। जैसे आप मेरे घर में आज हम लोग हम बैठे हैं, मैं अपने गांव में निवास करता हूँ, मैं अपने घर में अपने गांव में निवास करता हूँ, लेकिन यहाँ की जो लीडरशिप है, यहाँ के जो लोग हैं, आप पाएंगे कि जो व्यक्ति कांग्रेस से अभी कपकोट विधानसभा में चुनाव लड़ रहा है, उस व्यक्ति को आज 10-11 साल कपकोट विधानसभा की राजनीति करते हुए हो गया है।
वो पाँच साल यहाँ विधायक रहे और पाँच साल विपक्ष में रहे। दस वर्षों के बाद भी उनका घर गरुड़ है, वो गरुड़ से सुबह नाश्ता करके कपकोट की राजनीति करने आते हैं और रात का भोजन कपकोट जाके गरुड़ जाके करते हैं। वो दिन भर कपकोट विधानसभा में रहते हैं, सुबह नाश्ता करके गरुड़ से आते हैं, रात्रि भोजन गरुड़ में जाके करते हैं। इसी तरह से जो भाजपा के प्रत्याशी अभी यहाँ पर है, वो अपने गाँव में निवास नहीं करते। उनका जो घर है बागेश्वर नदी गाँव में है। इसी तरह पूर्व में जो यहाँ पर भाजपा से विधायक रहे, अन्य लोग रहे, कांग्रेस से विधायक यहाँ पर अन्य लोग भी रहे हैं, किसी का भी घर अपना ठिकाना विधानसभा क्षेत्र में नहीं रहा है।
अच्छा, विधानसभा क्षेत्र में जो घर की बात है, विधानसभा क्षेत्र में जो प्रत्याशी है या वहाँ के विधायक हैं, उनके क्षेत्र में रहने से आपको क्या लगता है, क्या अंतर वहाँ की जनता में आएगा या विकास में आएगा?
जैसे अभी आप लोग आए तो आप लोगों ने ये शिकायत करी कि आपके गांव की रोड बहुत ख़राब थी, हम आपके गांव में आने में अभी हमारी गाड़ी नीचे से टच हो गई, सड़क की स्थिति खराब थी। ये तब पता लगा जब आप मेरे घर आए। ये स्थिति मैं रोज़ महसूस करता हूँ। मैं अपने घर रोज़ आता हूँ तो मुझे पता होता है कि मेरे गांव में क्या समस्या है, हमारे गांव में बिजली है, हमारे गांव में पानी है या नहीं है। जब मैं अपने गांव में रहूँगा तब मुझे पता लगेगा। मैं आज भी अपने गांव में रहता हूं और सड़क मार्ग से 600 मीटर पैदल रहता हूं। जब मैं गांव में रहूंगा, जब मैं अगर लिविश लाइफ जीऊंगा, मैं अगर गेस्ट हाउस की पॉलिटिक्स करूंगा, बागेश्वर में मेरे पिताजी ने मकान बनाया हुआ है, मैं वहां रह के भी राजनीति कर सकता था। मैं गाँव की राजनीति इसलिए करता हूँ क्योंकि मैं ये मेरी मातृभूमि है, मैं यहाँ पैदा हुआ हूँ। जब मैं यहाँ रहूँगा, यहाँ के दुख दर्द, यहाँ की परेशानियाँ, यहाँ की बातें, जब मैं यहाँ चौक चौराहे पे बैठता हूँ, जब मैं पीपल के पेड़ के नीचे अपने गांव के बुजुर्गों के साथ बैठता हूँ, तो मुझे उनकी जो थ्योरी है, उनका जो विज़न है, जो गांव के बच्चे हैं, जो गांव के बच्चे क्या सोचते हैं समाज के बारे में, दुनिया के बारे में, वो मुझे पता लगता है। मेरा दायित्व, तो मेरी जिम्मेदारी, जो आज बच्चे हल्द्वानी के, देहरादून के, नोएडा के, गुड़गांव के जो बच्चे यूट्यूब में बच्चे हैं, जो बच्चे गूगल में हैं, वो लोग तो आगे सर्वाइव कर चुके हैं, बढ़ चुके हैं। मेरी जिम्मेदारी उन बच्चों के लिए है जो आज भी कलम पे चल रहे हैं, जो आज भी स्लेट पे चल रहे हैं, जिनके पास आज भी जिन्होंने देश दुनिया नहीं देखा है, तो मैं उन बच्चों के बीच में रहता हूँ, उन बुजुर्गों के बीच में रहता हूँ, उनकी समस्याओं से आत्मसात करता हूँ और उन्हीं समस्याओं का समाधान करने के लिए मैं राजनीति में हूँ।
अच्छा, जो आपकी पार्टी है वो दिल्ली के तर्ज पर उत्तराखंड में काम करने का प्लान बना रही है, क्योंकि जो दिल्ली की भौगोलिक स्थिति है और जो उत्तराखंड की भौगोलिक स्थिति है, उन दोनों में काफ़ी अंतर है। तो किस तरीके से क्या प्लान आम आदमी पार्टी का है कि किस तरीके से जो दिल्ली का रोड मैप है वो उत्तराखंड में उतारा जाएगा?
देखिए, दिल्ली और उत्तराखंड का जो बजट है वो लगभग लगभग सेम है। हमारे प्रदेश का जो बजट, दिल्ली का बजट लगभग लगभग सेम है। दिल्ली के जो रेवेन्यू सोर्सेज हैं वो हमारे स्टेट से कम रेवेन्यू सोर्सेज दिल्ली के पास हैं। दिल्ली के पास एक सिर्फ टैक्स नाम की एक चीज़ है और दिल्ली में तमाम तरह की लोग हैं जो टैक्स को पूरा पे भी नहीं करते हैं। दिल्ली में चारों तरफ से बहुत सारी ऐसी टैक्स की चीज़ें हैं जो चोरी छिपे दिल्ली के अंदर प्रवेश कर जाती हैं। दिल्ली चारों ओर से खुली है। उस पर अगर उस तरह से आप देखेंगे तो उत्तराखंड हमारा प्रदेश ऐसा है जहां हमारे पास खनन संपदा है, हमारे पास वन संपदा है, हमारे पास हाइड्रो पावर के यहाँ सोर्सेज हैं। हम लोग पर्यटन के क्षेत्र में काम करेंगे। अभी हमारे स्टेट का बजट अड़तालीस हज़ार करोड़ हमारे प्रदेश का बजट है। इस बजट को हम लोग आगे बढ़ा के लगभग लगभग हम इस बजट को पचपन हज़ार करोड़ रुपए तक, अगर यहाँ पर टैक्स की जो चोरी हो रही है, यहाँ पर जो जिस तरह का भ्रष्टाचार यहाँ पर भाजपा कांग्रेस ने चला रखा है, इसको हम अगर बंद करेंगे तो स्टेट का बजट पचास पचपन हज़ार करोड़ पहुंचेगा, मतलब हर व्यक्ति को हम अधिक सुविधा दे पाएँगे। बात नंबर एक। बात नंबर दो, दिल्ली की भौगोलिक परिस्थितियाँ अलग हैं, यहाँ की अलग है, निश्चित रूप से अलग हैं, लेकिन दोनों में समानताएँ भी असमानताएँ भी हैं, काम करने का फर्क भी है। ये तो भाजपा कांग्रेस के लोग इस बात को फैलाते हैं, उनके पास कुछ कहने के लिए तो है नहीं, तो ये कहते हैं कि आपने दिल्ली के लोगों को समझा लिया, यहाँ के लोगों को कैसे समझाओगे। पूरी दुनिया में कहा जाता है कि दिल्ली के लोग सबसे ज़्यादा स्मार्ट होते हैं, दिल्ली के लोग बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं, इंटेलिजेंट होते हैं। तो दिल्ली के लोगों ने वहाँ पर इन चीज़ों को समझा कि हमें क्या करना चाहिए। दिल्ली के लोगों की बात समझ में आ गई। आज मैं अभी गांव से आ रहा हूँ। हमारे उत्तराखंड के इस क्षेत्र में, पूरे प्रदेश में, खासकर कपकोट विधानसभा क्षेत्र में लोगों की बात समझ में आती है। लोगों के पास स्कूल में अध्यापक नहीं है, लोगों के पास जिला चिकित्सालय में डॉक्टर नहीं है, महिला डॉक्टर पहाड़ में है नहीं, पहाड़ की महिलाएँ किसी जेंट्स डॉक्टर के पास अपना चेकअप नहीं करा सकती हैं, और जेंट्स डॉक्टर भी बिल्कुल नहीं है। जेंट्स तो किसी कंपाउंडर से दवाई ले लेगा, किसी वार्ड बॉय से दवाई ले लेगा, महिलाएं किसके पास जाएंगी? और सिर्फ रेफर सेंटर यहाँ के बने हुए हैं, रोजगार का यहाँ कोई माध्यम आज तक डेवलप नहीं हुआ है, तमाम तरह की विषमताएं हैं। गाँव में चलने के लिए रास्ते नहीं है, किसी तरह की भी एक भी कोई छोटी व्यवस्था, गांव में संचार नहीं है। गांव के लोग अपने बच्चों से बात करने के लिए कि मेरा बेटा ठीक है या नहीं है, कई कई गांव के लोग तीन चार किलोमीटर पैदल चल के पहाड़ के ऊपर चढ़ते हैं, तब बच्चे से उनकी बात होती है। तो यहाँ के लोगों को समझाना दिल्ली से ज़्यादा आसान है, क्योंकि यहाँ पर समस्याओं का अंबार लगा हुआ है और लोग इस बात को कनेक्ट कर रहे हैं। आज तक उत्तराखंड के लोगों के पास कोई विकल्प नहीं था। भाजपा कांग्रेस बारी बारी से यहाँ फुटबॉल खेल रहे थे, एक बार वो उसकी पीठ खुजला रहा था, एक बार वो उसकी पीठ खुजला रहा था। आज जनता के पास विकल्प है और जनता हमारे से जुड़ रही है। आम आदमी पार्टी के प्रति एक अंडर करंट जनता के बीच में चल रहा है। आम आदमी पार्टी की नीतियां लोगों को पसंद आ रही हैं। हमारे पहाड़ में अल्ट्रासाउंड नहीं है और दिल्ली में गरीब व्यक्ति जिसकी जेब में सौ रुपया नहीं है, जिसके बैंक में सौ रुपया नहीं है, अगर उसको किडनी भी ट्रांसप्लांट करनी है, उसको कैंसर भी हुआ है, उसके इलाज में एक करोड़ आए, डेढ़ करोड़ खर्चा आए, ऐसा व्यक्ति जिसकी जेब में सौ रुपये नहीं है, जिसके बैंक में सौ रुपये नहीं है, उसके इलाज में अगर एक करोड़ भी खर्चा आता है तो केजरीवाल जी की सरकार उसका इलाज करती है। उसने सिर्फ अपना दिल्ली का आधार कार्ड दिखाना है और हॉस्पिटल में भर्ती हो जाना है। दिल्ली में जो प्राइवेट स्कूल थे उनकी मनमानी थी, उनकी फीस साल की आठ लाख, आठ लाख दस लाख उनकी फीस थी। दिल्ली के स्कूल आज इतने अच्छे हो गए हैं सरकारी स्कूल, लोगों ने अपने आठ दस लाख के जहां फीस दे रहे थे उस बच्चे का नाम कट काट के सरकारी स्कूल में लिखवा दिया है। आज उसी सरकारी स्कूल में एक बच्चा सेठ जी का मर्सिडीज में बैठ के आता है, एक बच्चा ऑटो में बैठ के जाता है। तो दिल्ली के लोगों को तो फिर भी हमें समय लगा समझाने में, यहाँ के लोग इन बातों से कनेक्ट कर पा रहे हैं कि वास्तव में हमारे साथ छल हुआ है, वास्तव में हमारे साथ अन्याय हुआ है, और लोग कनेक्ट कर रहे हैं, तेजी से हमारे साथ जुड़ रहे हैं।
वादों की हम बात करें तो लगभग वादे सभी पार्टी के लोग करते हैं और वोटर को लुभाने के लिए, जनता को लुभाने के लिए तरह तरह के तमाम तरीके के जो वादे हैं वो उनसे किए जाते हैं, लेकिन आखिर में जनता हमेशा अपने आप को ठगा महसूस करती है। तो ऐसा क्या आम आदमी पार्टी में है जो जनता आप लोगों पर भरोसा करे, विश्वास जताए?
देखिए, जो वादे थे ना, अब जैसे भाजपा का काम है कि हम सबके खाते में पंद्रह लाख रुपए आएगा, तो पंद्रह लाख रुपए का मोदी जी ने कोई गारंटी कार्ड तो बना के दिया नहीं था, तो बाद में उन्होंने कहा है जुमला था। आम आदमी पार्टी जुमले में विश्वास नहीं करती, आम आदमी पार्टी काम करने में विश्वास रखती है। जब केजरीवाल जी ने उत्तराखंड में घोषणा करी थी कि हम 300 यूनिट यहाँ बिजली फ्री देंगे, हम यहाँ हर बेरोजगार को हर महीने पाँच हज़ार रुपया देंगे, तो उसके बाद कांग्रेस के लोगों ने, भाजपा के लोगों ने कहा हाँ हाँ बिजली हम भी देंगे। लेकिन जो भाजपा कांग्रेस के लोगों ने बिजली दी वो खाली एक प्रेस नोट में बिजली दी, एक प्रेस नोट जारी किया गया कि हम भी बिजली फ्री देंगे। हम लोगों ने बिजली फ्री की घोषणा करी, हमने गारंटी कार्ड बनाया, हमने बिजली फ्री का एक प्रॉपर एक फॉर्म भरा, गांव-गांव हमारे कार्यकर्ता गए, लाखों लोगों के हमने फॉर्म भरे और हर घर में हम गारंटी कार्ड दे के आए हैं। हमने गारंटी दी है लोगों को कि हमारी सरकार बनने के बाद हम आपको फ्री देंगे। ये एक हमारा मॉडल है, एक हमारा काम करने का तरीका है और लोगों को इस पर विश्वास है। दिल्ली में केजरीवाल जी ने कहा था कि हम आपको बिजली 200 यूनिट फ्री देंगे। दिल्ली में उन्होंने कहा था हम आपको स्वास्थ्य सुविधाएं फ्री देंगे, आपको इंटरनेट फ्री देंगे, महिलाओं को बस यात्रा फ्री देंगे, तो वहाँ फ्री दी है। दिल्ली में लोगों ने ये कहा था कि दिल्ली में केजरीवाल जी की सब सरकार अगर नहीं बनेगी तो कहाँ से देंगे, यहाँ सरकार नहीं बन सकती। ये सवाल यहाँ पर भी लोग करते हैं। दिल्ली में भी सत्तर विधानसभा सीटें हैं, उत्तराखंड में सत्तर विधानसभा सीटें हैं। आज ये सवाल लोग हमसे भी करते हैं कि फ्री कैसे करेंगे, सरकार आपकी कैसे आएगी। ये शक दिल्ली के अंदर के लोगों को था। दिल्ली में सत्तर सीटें, यहाँ सत्तर सीटें। दिल्ली में जब चुनाव हुआ सत्तर में से सिक्सटी सेवन सीटें आम आदमी पार्टी ने जीती और हम वहां पर ये सब चीजें कर पा रहे हैं।
अच्छा, उत्तराखंड में कितनी सीटें जीतने की तैयारी अभी है?
हम लोग पूर्ण बहुमत से अपनी दो तिहाई बहुमत से अपनी सरकार बनाएंगे, निश्चित रूप से सरकार बनाएंगे।
और कपकोट में पहले भी आप विधानसभा चुनाव लड़ चुके हैं, क्या वजह रही कि उस बार जनता का आपको प्यार नहीं मिला और इस बार आप उम्मीद कर रहे हैं?
पिछली बार बारह दिन पहले मेरा टिकट कटा था, वो मुझे बारह तेरह दिन का मुझे एकदम समय मिल पाया था, सिर्फ नॉमिनेशन के तुरंत बाद का मुझे समय मिल पाया था। और बारह पंद्रह दिन पहले तक का मैं गांव-गांव में, पत्थर-पत्थर में, आप लोगों ने यहाँ देखा होगा, वॉल पेंटिंग पड़ी होगी, मैं लिख रहा था भाजपा को वोट दें, भाजपा को वोट दें। मैं पंद्रह दिन पहले तक का बूथ कमेटियां तैयार कर रहा था, हर बूथ में लोग तैयार कर रहा था कि भाजपा को आप वोट दें, भाजपा के पक्ष में आप काम करें। और अचानक ऐसा हुआ कि मेरा टिकट कटा, तो मैंने चुनाव लड़ा। मैंने चुनाव लड़ा,
ये टिकट कटने की वजह क्या रही सर?
भौर्याल जी के सामने ना मेरी लंबाई कम थी, ना उनके सामने मेरी मोटाई कम थी, ना मेरी शक्ल में कोई दिखने में कमी थी, ना मैं बोलने में कहीं पर उनसे कम हूँ, ना मैं कहीं कनेक्शन में किसी जनता से कनेक्ट करने में कहीं पर कम पाता हूँ, तो फिर भी मेरा टिकट काटा गया। मैंने चुनाव लड़ा मान सम्मान और स्वाभिमान के लिए। ये मेरी लड़ाई एक मान सम्मान स्वाभिमान की लड़ाई थी। मैंने बारह तेरह दिन में मैंने चुनाव लड़ा, जनता ने मुझे बहुत प्यार दिया। हम जनता ने मुझे उस समय यहाँ पर एक सौ छियासी बूथ हुआ करते थे, जनता ने मुझे भरपूर प्यार दिया, मुझे भरपूर वोट दिया। और जो बारह तेरह दिनों में हो सकता था मैंने भी जनता से कनेक्ट करने की कोशिश करी और यहाँ की आधी विधानसभा ऐसी है जहाँ संचार सुविधाएँ नहीं है। मैं जा नहीं पाया, बारह दिन में आदमी कहाँ जा पाएगा, साढ़े छः सौ गाँव है, तो लोगों को पता ही नहीं चला कि bhupesh upadhyaya का चुनाव निशान क्या है। उसके बाद भी मुझे अच्छा वोट मिला और आज तो मैं पूरी तैयारी के साथ हूँ। मेरे साथ में केजरीवाल जी का नाम है, मेरे पास में कर्नल कोठियाल जी का सहारा है, हमारे पास हमारी नीतियां हैं, दिल्ली में हमने काम करके दिखाया है, यहाँ के लिए हमारे पास पूरा मास्टर प्लान है और मजबूती से हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं, निश्चित रूप से चुनाव जीतेंगे।
जिस भी पार्टी में आप रहे हैं, बड़ी जो कड़क दावेदारी होती है उसके साथ आप मजबूती से मैदान में उतरते हैं और ऐसा भी नहीं है कि आप पार्टी में एक महज कार्यकर्ता के रूप में रहे हैं, एक ओहदे वाले पद आपको मिले हैं, लेकिन क्या वजह रही कि सारी पार्टियों को पीछे छोड़ने के बाद आज आप आम आदमी पार्टी में हैं?
मैंने बताया ना, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस, इन दोनों पार्टियों ने 21 वर्षों से उत्तराखंड में राज किया है। 21 वर्षों के बाद भी आज बागेश्वर के जिला चिकित्सालय में आपको अल्ट्रासाउंड की सुविधा नहीं मिलेगी, एमआरआई और अन्य सुविधाएं तो यहाँ पे कोई कल्पना नहीं कर सकता। आज भी यहाँ के पहाड़ के विद्यालयों में टीचर नहीं है, कहीं पर संचार की कोई सुविधा नहीं है। वही एक कारण था मेरा एक, मेरा हमेशा से एक वो रहता है कि मैं जनहित की बात करता हूँ, मैं जनता के हित के लिए लड़ाई करता हूँ और मैं जहाँ जिस पार्टी में रहूँगा मैं वहाँ बोलूँगा। मैं आज आम आदमी पार्टी में हूँ तो यहाँ भी मैं अपनी बात को मजबूती से रखता हूँ। उन पार्टियों ने मेरी बात अनसुनी करी, उन पार्टियों ने जो जनहित के मुद्दे थे, जो जनता की बातें थी, उन बातों को हमेशा अनदेखा किया। मैं जब इस पार्टी में जुड़ा, मैं कर्नल कोठियाल जी से मैं मिला, मैं केजरीवाल जी से मैं मिला, तो उन्होंने मुझे आश्वस्त किया। और दिल्ली मॉडल देखने के बाद में जो दिल्ली में जो सच में जो काम हुआ है, इतने कम समय में दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती हुई पार्टी है, तो अपने आप में दिखता है कि उन्होंने जनहित में काम किए हैं, जनता के हित में काम हो रहे हैं, उससे मैं प्रभावित हुआ और निश्चित रूप से मेरे को एक प्लेटफॉर्म की जरूरत थी। मैं इनके पीछे कब तक मैं इनके पीछे घूमता रहता। मैंने पिछला चुनाव लड़ने के बाद मैं पाँच साल अपने घर बैठा, पाँच साल मैंने कोई राजनीतिक दल ज्वाइन नहीं किया, पाँच साल मैंने पूरा वेट किया, पाँच साल मैंने जनता की सेवा की, लेकिन पाँच साल में ना भाजपा में गया ना मैं कांग्रेस में गया। जबकि मैं अगर भाजपा में पाँच साल जाना चाहता तो वहाँ मेरे सबसे अच्छे संबंध थे, तो मैं भाजपा भाजपा में जाने के बाद में किसी बड़े पद पे आ सकता था, मैं राज्य मंत्री बन सकता था, मैं कैबिनेट मंत्री का दर्जा लेके मैं कहीं बैठ सकता था, लेकिन मैं नहीं गया। क्यों? क्योंकि मेरे को दो हज़ार बाईस का मुझे चुनाव लड़ना था, मुझे जनता के मुद्दे की बात करनी थी, जनहित के लिए मुझे मैदान में आना था, इसलिए मैं किसी पार्टी में नहीं गया और मैंने आम आदमी पार्टी ज्वाइन की।
जो कपकोट विधानसभा आपकी है उसमें नेटवर्क बहुत बड़ी समस्या मानी जाती है और जो वर्तमान की स्थिति है, रोड तो लगभग फिर भी गांवों से कनेक्ट हो चुकी है, लेकिन जो नेटवर्क है वो आज तक इस गांव के लोगों को नहीं मिल पाया है, तो इसके लिए क्या तैयारी आपकी है?
देखिए, ये कोई रॉकेट साइंस की बड़ी चीज़ें नहीं है, ये कोई बड़ा विषय नहीं है। आज अंतरिक्ष विज्ञान का युग है, हम लोग चंद्रमा में प्लॉटिंग करने की बात कर रहे हैं, हम लोग यहाँ कैसे कैसे जटिल ऑपरेशन कर रहे हैं, रोज़ नए नए अंतरिक्ष यान यहाँ से छोड़े जा रहे हैं, नए नए उपग्रह यहाँ पे छोड़े जा रहे हैं। और यहाँ पर बात हो रही है मोबाइल टावर की। एक यहाँ पर गांव दुलम है, दुलम में एक तीन साल से एक टावर लगा हुआ था, तीन साल से टावर बंद था, भाजपा कांग्रेस किसी की कान में जू नहीं रेंग रही थी, लोग डीएम के यहाँ गए, भौरियाल जी के पास गए, फरसवाण जी के पास गए, लोगों ने धरना किया, प्रदर्शन किया, वो टावर चालू नहीं हो रहा था। मेरे संज्ञान में बात आई, मैं वहाँ गया, मैंने बॉम्बे में जियो के अधिकारियों से बात की, उन्होंने मुझे कहा कि 45 दिन में आपके टावर का काम चालू कर देंगे, और टावर चालू हो गया। असल में जियो कंपनी से किसी यहाँ के किसी नेता ने, किसी जनप्रतिनिधि ने, किसी अधिकारी ने ढंग से बात ही नहीं की थी। अभी फरसाली में एक जियो का टावर लगा हुआ है, मैं वहां गया था। फरसाली का जो टावर है वो उसकी भी वही स्थिति है, तीन साल से टावर लगा हुआ है, वो कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। असल में जो प्राइवेट कंपनियां हैं वो तो यहाँ काम करना चाहती हैं, प्राइवेट कंपनी को बिजनेस मिल रहा है, प्राइवेट कंपनी को तो धंधा मिल रहा है, कारोबार मिल रहा है, वो क्यों नहीं यहाँ स्टार्ट करना चाहेंगे? असल में कोई उनसे एफर्ट्स नहीं कर रहा, कोई प्रयास नहीं कर रहा। जो इस पूरे विधानसभा क्षेत्र के जो गांव हैं जो आज संचार सुविधा से छूटे हुए हैं, मैं चुनाव जीतूं अथवा नहीं जीतूं, मैं एक महीने के अंदर उन सारे टावरों की कार्रवाइयां शुरू करवा दूंगा। ये कोई बड़ा विषय नहीं है, ये कोई ऐसा विषय नहीं कि मैं चुनाव जीतूंगा तो टावर चालू होगा, टावर तो चालू होगा ही होगा, ये कोई बड़ा विषय नहीं है। हमारे सामने विषय है यहाँ के लोगों को अच्छा स्वास्थ्य देना, यहाँ के लोगों को अच्छी शिक्षा देना, यहाँ के लोगों को यहीं स्थानीय स्तर पर रोजगार देना। तमाम मुद्दे हैं जिन पे हम लोग चर्चा कर रहे हैं, जनता से कनेक्ट हो रहे हैं और उन मुद्दों को लड़ रहे हैं। मोबाइल टावर तो एक बहुत छोटी सी एक चीज है।
अगर आप इसको बहुत छोटी सी चीज़ मानते हैं तो आज तक भाजपा कांग्रेस के जो विधायक रहे हैं वो क्यों ये सुविधा जनता को नहीं दे पाए?
देखिए, अगर आप इसको दूसरे मायने में सोचें, हो सकता है भाजपा कांग्रेस के जो लोग हैं उनके मन में ये साजिश रही हो कि अगर इस गांव में इंटरनेट चल जाएगा तो यहाँ संचार क्रांति चल जाएगी, यहाँ सोशल मीडिया चल जाएगा, इनको पता लग जाएगा कि देश के प्रदेश के अन्य भागों में कितना काम हो रहा है, अन्य प्रदेशों में, अन्य देश के हिस्सों में, उत्तराखंड के अन्य हिस्सों में कितना विकास कार्य हो रहा है, लोग यूट्यूब देखेंगे, लोग गूगल करेंगे, ये भी इसका एक कारण हो सकता है। लेकिन इसका असल कारण यह है कि इनका जन मुद्दों की तरफ कोई ध्यान ही नहीं है। असल कारण यह है कि इनका जनता की समस्याओं से, जनता की परेशानियों से किसी तरह का कोई मतलब नहीं है। आप लोग हल्द्वानी जाते होंगे, हल्द्वानी से बागेश्वर तक के पूरे रास्ते में छः घंटे का रास्ता लगभग होता है। इस छः घंटे के रास्ते में आप मुझे कोई एक ऐसी जगह बता दीजिए जहां कोई साफ सुथरा कोई शौचालय हो, कोई मुझे आप एक ऐसी जगह बता दीजिए जहां पर कोई अच्छा कोई साफ सुथरा रेस्टोरेंट हो। अगर यहाँ के लोगों ने, जनप्रतिनिधियों ने, विधायकों ने, मंत्रियों ने, जो यहाँ से मुख्यमंत्री रहे, उन्होंने अगर यहाँ के विकास के बारे में सोचा होता तो उन्होंने सबसे पहले सोचा होता कि हम यहाँ पर्यटन कैसे बढ़ाएं, और पर्यटन कब बढ़ेगा? जब पर्यटन की सुविधाएं विकसित होंगी। पूरा जिला बागेश्वर में कोई आप मुझे एक अच्छा कोई ऐसा पॉइंट बता दीजिए जो इन्होंने डेवलप किया हो। जब बागेश्वर से लेके, हल्द्वानी से लेके बागेश्वर के बीच में कोई ढंग का साफ सुथरा शौचालय नहीं है, कपकोट की पूरी बाजार में एक शौचालय नहीं है जहां पर लोग बैंक आते हैं, विद्यालय आते हैं, कांडा की पूरी बाजार में एक शौचालय नहीं है जहां लोग मंदिर आते हैं, बैंक अपनी पेंशन लेने आते हैं। जो सरकारें, जो विधायक शौचालय कांडा कपकोट, कांडा विधानसभा पहले अलग हुआ करती थी, कपकोट विधानसभा अलग हुआ करती थी, मैं तो इसको जोड़ के कांडा कपकोट विधानसभा बोलता हूं। जो कांडा और कपकोट में एक अदद शौचालय नहीं बना सके हों, वो लोग क्या यहाँ सुविधा देंगे? इनकी जनप्रतिनिधि का कोई विजन नहीं है, कोई सोच नहीं है, जनता के सरोकारों से कोई मतलब नहीं है। किसी को मोदी के नाम पर वोट मिल रहा है, किसी को गांधी परिवार के नाम पर वोट, वोट मिल रहा है, जनता को बरगलाया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, बहलाया जा रहा है, फुसलाया जा रहा है। देश की सुरक्षा के नाम पर यह कहा जाता है, भाजपा के लोग कहते हैं आप विधायक का प्रत्याशी मत देखिए। मैं तमाम गाँवों में गाँव में मैं गया तो लोगों ने मुझे बताया कि हमने तो बीजेपी के लोग आए थे, उनसे कहा कि आपका प्रत्याशी ठीक नहीं है, भौर्याल जी भी ठीक नहीं थे, अभी का जो प्रत्याशी है ये कैसे करेगा। तो भाजपा के लोगों ने कहा आप इस प्रत्याशी को मत देखिए, आप मोदी जी को देखिए, क्योंकि देश की सीमाएँ खतरे में है, अरुणाचल सीमा में चाइना अंदर आ रहा है, उधर पाकिस्तान का हमला कभी भी हो सकता है। तो देश की सुरक्षा के नाम पर, देश की सीमा के नाम पर डरा धमका के पहाड़ के लोगों से वोट लिया जा रहा है। जबकि सच्चाई यह है कि जब देश की सीमा में युद्ध होगा, युद्ध हुआ था, तो मोदी जी के परिवार का कोई व्यक्ति सेना में नहीं था। हमारे गाँव के, आपके गाँव के, इस क्षेत्र के गांव-गांव के लोग सेना में हैं जो देश की रक्षा कर रहे हैं। वहाँ मोदी जी के परिवार का कोई व्यक्ति रक्षा करने नहीं गया है। और देश की अखंडता, देश की रक्षा हम सब लोगों के लिए सर्वोपरि है, लेकिन देश की रक्षा के नाम पर, राष्ट्रवाद के नाम पर, राम नाम पर तो राजनीति नहीं होनी चाहिए, जनता को नहीं बरगलाना चाहिए। वो लोग कहते हैं कि आप अपना चूल्हा मत देखिए, आप ये मत देखिए कि आपका सिलेंडर एक हजार का हो गया है, आप ये मत देखिए आपके यहाँ डॉक्टर नहीं है, आप ये मत देखिए आपके यहाँ टीचर नहीं है, आप बॉर्डर देखिए। इस तरह से जनता को बरगलाया जा रहा है। कांग्रेस के लोग कहते हैं कि देश कांग्रेस ने आजाद किया, कांग्रेस के लोग कहते हैं कि आप हमारा वोट बैंक हो, आप हमको वोट दो। बरगला के, ठग के, छल के, बेवकूफ बना के जनता का वोट लिया जा रहा है। अब आज जनता जागरूक हो रही है और जनता अपने वोट के प्रति सजग हो रही है। जनता इस बार पहली बार उत्तराखंड में एक अच्छे विकल्प की तरफ जा रही है और आम आदमी पार्टी को वोट करेगी।
कपकोट विधानसभा की अगर हम बात करें तो कपकोट विधानसभा से विकास पुरुष के नाम से ललित फर्सवाण जी को जाना जाता है और युवा नेता अभी भाजपा ने अपने उतारे हैं प्रत्याशी के रूप में, तो किस तरीके से इस चुनावी माहौल को देखते हैं, कैसी फाइट रहेगी 2022 विधानसभा की?
देखिए, अपने कार्यकर्ताओं के द्वारा अपने नाम के आगे विकास पुरुष लिखवा लेना कोई बड़ा तो काम है नहीं। वो अपने नाम के आगे विकास पुरुष लिखवा लें, अपने नाम के आगे यशस्वी लिखवा लें, अपने नाम के आगे जो मर्जी लिखवा लें, वो विकास पुरुष नहीं है, विनाश पुरुष है। वो व्यक्ति जो कपकोट से विधायक यहाँ पर रहा, आज गांव-गांव जाता है और लोगों से कहता है अच्छा अच्छा टावर नहीं लगा है, मैं इस बार लगा दूँगा। अरे फरसवाण जी, अगर आपने टावर लगाया था, आप विकास पुरुष हो, तो क्या भौर्याल जी या भाजपा की सरकार उसे कंधे में उठा के ले गई? आप आज गांव-गांव जाके कह रहे हैं मैं यहाँ नर्सिंग कॉलेज खोल दूँगा या मेडिकल कॉलेज खोल दूँगा। जब आप यहाँ सरकार में रहे, आपकी सरकार रही, मुख्यमंत्री हरीश रावत के आप सबसे दाएँ और बाएँ हाथ रहे, तो आपने जो मेडिकल कॉलेज बनाया था, नर्सिंग कॉलेज बनाया था, उसको क्या भौर्याल जी कंधे में उठा के कहीं पर ले गए? इस क्षेत्र में अगर आपने एक कोई माइलस्टोन लगाया था आपने, तो उसको कौन ले गया? वो विकास पुरुष हैं सड़कों के लिए। ये लंबे लंबे पोस्टर छापते हैं कि मैंने ये सड़क बनाई, मैंने वो सड़क बनाई, मैंने ये सड़क बनाई। सड़क का अर्थशास्त्र मैं आपको बताना चाहता हूँ। कपकोट विधानसभा में जितनी भी सड़कें यहाँ पर बन रही हैं, जितने भी सड़क के निर्माण कार्य यहाँ पर हो रहे हैं, सड़क के निर्माण कार्यों में एक करोड़ की सड़क में 25 लाख रुपए कमीशन जाता है विधायक को।
एक करोड़ की सड़क में 25 लाख रुपए जाता है कमीशन अधिकारियों को। एक करोड़ की सड़क में 25 लाख रुपए कमाता है ठेकेदार। एक करोड़ की सड़क में सिर्फ़ 25 लाख की सड़क बनती है, पियहत्तर लाख रुपए जाता है भ्रष्टाचार में। अगर ललित फरसवाण का यह कहना है कि मैंने 200 करोड़ की सड़कें यहाँ पर बनाई हैं तो 50 करोड़ रुपए सीधा सीधा ललित फरसवाण ने कमीशन ले लिया। मैं आपको समझाता हूँ, सड़क बनाने के लिए लागत तो कुछ आती नहीं है, वहीं का पत्थर तोड़ना है, वहीं दीवार लगा देनी है, उसी पत्थर से सोलिंग कर देनी है, पत्थर बन गई, सड़क बन गई। अगर ये यहाँ पर मेडिकल कॉलेज बनाते, यहाँ नर्सिंग कॉलेज बनाते, यहाँ स्कूल बनाते, तो विद्यालय बनाने के लिए इन गाँवों की ज़मीन से सीमेंट नहीं निकलता, बागेश्वर कपकोट के गाँवों से सरिया नहीं निकलता, बागेश्वर कपकोट के गाँवों से ईंटें नहीं निकलती। तो कोई भी सिविल कंस्ट्रक्शन का काम जिसमें कमीशन इनको नहीं बच पाता, इनकी कमाई नहीं हो पाती, इन लोगों ने यहाँ काम नहीं किया। ये विनाश पुरुष हैं, इन लोगों ने यहाँ की जो जनता है उनके साथ छल किया है। जो बच्चे धीरे धीरे बड़े हो रहे हैं उनका भविष्य खराब किया है, उन बच्चों का इन्होंने रिकॉर्ड खराब किया है, उन बच्चों को विनाश की ओर ले गए। ये विकास पुरुष नहीं, ये विनाश पुरुष हैं। मेरे सामने आए, मेरे सामने बैठ के बताएँ कि इन्होंने यहाँ पर क्या काम किया है। जो व्यक्ति क्या विकास पुरुष होगा, जो व्यक्ति 11 साल से कपकोट विधानसभा की राजनीति कर रहा है, 11 साल के बाद आज अपना यहाँ मकान नहीं बना पाया, जो गरुड़ से सुबह नाश्ता करके आता है, रात का भोजन गरुड़ करने जाता है, वो कहता है मैं विकास पुरुष हूं। उसके कपकोट की जनता उसे कहाँ मिलने जाएगी? कपकोट विधानसभा क्षेत्र में वो विधायक रहा, वो बताए कि कांडा क्षेत्र में वो कहाँ मिलेगा, वो बताए वो कपकोट क्षेत्र में किसको कहाँ मिलेगा, वो बताए नाकुरी क्षेत्र में किसको कहाँ मिलेगा, जिसका एक अदद यहाँ घर ना हो।
और भाजपा की हम बात करें, भाजपा में प्रत्याशी डिक्लेयर होने के बाद वहाँ भी जो अंदरूनी खलबल है वो मची हुई है और लगातार बगावत की जो खबरें हैं वो बाहर आ रही हैं, इसको किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, हम तो अपना काम कर रहे हैं, हम तो अपनी पार्टी का काम कर रहे हैं, अपनी पार्टी का प्रचार कर रहे हैं। हमारा कोई इंटरेस्ट नहीं है, कोई ना कोई हमें क्या हानि। वहां से सुरेश गड़िया जी लड़े, वहां से धामी जी लड़ते, वहां से कोश्यारी जी के परिवार का कोई लड़ता, हमारी सेहत पे कोई फर्क नहीं है। हम लोग अपना काम कर रहे हैं, हमें अपने काम पर विश्वास है। बाकी रही युवा वाली बात और उनके अंदर खलबली वाली बात, तो वहां तो खलबली पलबली पूरी ढंग से मच चुकी है। भाजपा का कार्यकर्ता पूरा टूट चुका है, भाजपा कई खेमों में बट चुकी है। भाजपा में एक नहीं दस नाम हैं जिनके अलग अलग खेमे हैं। दिन में उनके साथ काम करते हैं, रात को कोई मेरे साथ काम करता है, कोई हो सकता है कांग्रेस के साथ काम कर रहा होगा। भाजपा को अपनी सच्चाई, अपने कैडर बोर्ड की हकीकत इस बार पता लगने वाली है। ये वही भाजपा है जिसके मुख्यमंत्री जनरल खंडूरी हुआ करते थे। जब 2012 में सुबह टीवी में हम लोग उन ईटीवी में एक विज्ञापन आता था, खंडूरी है जरूरी, तो हम उस विज्ञापन को देख के हमें लगता था कि खंडूरी जी को दोबारा मुख्यमंत्री बनाया तो शायद इस प्रदेश की स्थिति बदल जाएगी, शायद भाजपा दोबारा से सरकार में आ जाएगी। भारतीय जनता पार्टी हाइप बनाने का काम करती है, हाइप क्रिएट करने का काम करती है। और जब रिजल्ट आया तो जिस खंडूरी जी के नाम पर ये चुनाव लड़ रहे थे वो खंडूरी जी चुनाव हार गए। इस हाइप से, इस तमाशा करने से कोई फायदा नहीं होने वाला। कांग्रेस कांग्रेस के मुख्यमंत्री हरीश रावत जी, जिनको इस प्रदेश का सबसे धाकड़ मुख्यमंत्री बोला जाता है, जिनको इन्हीं के लोग कहते हैं, बोले साहब उनसे अच्छा कोई सीएम पैदा नहीं हुआ, उनसे अच्छा विकास पुरुष कोई पैदा नहीं हुआ, इन्हीं ललित फरसवाण के गुरुजी हैं वो। तो जब हरीश रावत जी मुख्यमंत्री रहते हुए चुनाव लड़े, उन्होंने सारी तिकड़ में चुनाव में लगाई, जितने तरह का वो दुरुपयोग कर सकते थे शासन का, सरकार का, धन का, शराब का, उन्होंने खूब डेनिस बांटी, खूब पैसा बांटा और जनता ने जब रिजल्ट दिया तो हरीश रावत जी दो सीटों से चुनाव हार गए एक साथ। तो जनता जब फैसला देती है तो बड़े बड़े घरों दे बड़े बड़े घर धराशायी हो जाते हैं। तो मुझे किसी सुरेश गड़िया की फिक्र नहीं है, मुझे किसी ललित फरसवाण की फिक्र नहीं है, मुझे फिक्र है कांडा कपकोट की आम जनता की, मुझे फिक्र है कांडा कपकोट के बच्चों की, जो स्वास्थ्य सुविधा के अभाव में, जो विद्यालय के अभाव में यहाँ तड़प रहे हैं, परेशान हो रहे हैं। और जनता जान चुकी है, जनता इनकी सच्चाइयां जान चुकी है। अब इनके पास कोई तरीका नहीं है, इनके पास एक तरीका है शराब बांटो, इनके पास एक तरीका है पैसा बांटो। तो शराब और पैसे से वोट नहीं मिलता, वोट मिलता है भावनाओं से। मेरा लोगों से निवेदन है, यहाँ मैं सब जनता से निवेदन करता हूँ, मैं तो सबसे कहता हूँ आप शराब और पैसे से दूर रहो, आपको इन सब कामों में नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन मैं फिर भी लोगों से कहता हूँ भैया मेरी कोई हर कोई तो सुनने वाला है नहीं, तो आप लोग जो मर्जी करो, जो आपको जो मर्जी दे दे, आप ही का लूटा हुआ पैसे का है, आप लोग इनसे जो मर्जी करो, आपको कोई पैसे दे कोई कुछ दे, पहले तो उसको अस्वीकार करो, लेकिन अगर आपने स्वीकार करनी है तो आप उनकी स्वीकार करो, लेकिन बटन दबाओ झाड़ू पे। मेरा लोगों से अनुरोध है और लोग मेरे से कनेक्ट कर रहे हैं, ये कितनी तिकड़म लगा लें, कितना दुरुपयोग कर लें, कितना कुछ कर लें, हम लोग अच्छे वोटों से चुनाव जीतेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ बातचीत करने के लिए।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतना अमूल्य मुझे समय दिया, आपका आभारी हूँ, धन्यवाद।
आप थे हमारे साथ आम आदमी पार्टी के कपकोट विधानसभा प्रत्याशी bhupesh upadhyaya जी और बहुत खास बातचीत हमारी रही, बहुत अहम मुद्दों पर हमने यहाँ पर चर्चा की और bhupesh upadhyaya जी का मानना है कि आम आदमी पार्टी कपकोट विधानसभा में अपना परचम लहरा रही है। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि किस पार्टी का परचम यहाँ पर लहरा रहा है और हम आपको लगातार राजनीति से जुड़े मुद्दों से कनेक्ट करते रहेंगे और राजनीति से जुड़े मुद्दों पर लगातार चर्चा करते रहेंगे। तब तक के लिए आप बने रहिए news 31 uttarakhand के साथ। नमस्कार।